नमस्कार, News Nation पर ओकिनावा प्रेजेंट्स चैंपियंस की जंग देख रहे हैं आप, मैं आपके साथ अखिल गुप्ता। ipl 2024 में गुरुवार को एक बड़ा खास मुकाबला खेला जाएगा। ये मुकाबला खास इसलिए है क्योंकि जिन टीमों के बीच ये मैच है वो दोनों ही टीमें फिलहाल टॉप फोर से बाहर चल रही हैं। ये मुकाबला खेला जाएगा पंजाब किंग्स और मुंबई इंडियंस के बीच। ये मुकाबला होने वाला है पंजाब किंग्स के होम ग्राउंड यानी कि मुल्लापुर क्रिकेट स्टेडियम में। अब इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पंजाब बनाम मुंबई मैच की pitch report कैसी होने वाली है, इस मैच के दौरान मौसम का हाल कैसा रहेगा, पंजाब और मुंबई का हेड टू हेड रिकॉर्ड क्या कहता है, किस टीम का पलड़ा भारी है, साथ ही दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग 11 क्या होने वाली है उस पर भी नजर डालेंगे। सबसे पहले बात करते हैं pitch report की। ये मुकाबला चंडीगढ़ के मुल्लापुर क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। यहाँ की पिच की बात करें तो ये बल्लेबाजों के लिए काफी अनुकूल रही है क्योंकि यहाँ गेंद सीधे बल्ले पर आती है। ipl 2024 में अब तक यहाँ पर तीन मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिनमें हमें दो हाई स्कोरिंग मैच भी देखने को मिले और रोमांच की बात करें तो तीनों मुकाबले काफ़ी ज़्यादा रोमांचक रहे थे। आंकड़ों की माने तो यहाँ पे बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीमों को ज़्यादा सफलता मिलती है और बढ़ती नमी की वजह से मैच में ड्यू फैक्टर भी देखने को मिल सकता है। इसलिए हमारा मानना है कि यहाँ पे जो भी कैप्टन टॉस जीतेगा वो पहले गेंदबाजी करने का फैसला कर सकता है। अभी तक इस स्टेडियम में जो तीन मुकाबले खेले गए हैं वो काफ़ी ज़्यादा हाई स्कोरिंग देखने को मिले। पंजाब को पहले मैच में जीत मिली थी, लेकिन इसके बाद पंजाब की टीम यहाँ पे लगातार दो मुकाबले हार चुकी है और दोनों ही तीनों ही मुकाबले आखिरी ओवर तक गए। यानी कि एक बात तो तय है कि पंजाब बनाम मुंबई मैच में भी एक हाई स्कोरिंग मुकाबला देखने को मिलेगा और हो सकता है कि आखिरी ओवर तक आखिरी ओवर तक मुकाबले का रिजल्ट हमारे सामने ना आए। अब देखते हैं कि मैच के दौरान मौसम का हाल कैसा रहेगा। गुरुवार अठारह अप्रैल को चंडीगढ़ का तापमान चौबीस से चौंतीस डिग्री के आसपास रहने की उम्मीद है। मैच में बारिश की कोई भी संभावना नहीं है। अब मैच में बारिश की कोई भी संभावना नहीं है, लेकिन जैसा मैंने अभी कुछ मिनट पहले ही कहा कि हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलने वाला है, यानी कि बारिश तो होगी, बारिश आसमानी बारिश देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन चौके और छक्कों की फुल टू गारंटी है, यानी कि जबरदस्त मुकाबला देखने को मिलने वाला है। अब बात करते हैं पंजाब और मुंबई के हेड टू हेड रिकॉर्ड की। आईपीएल इतिहास में अब तक दोनों टीमों के बीच कुल इकतीस मुकाबले खेले गए हैं, जिनमें पंजाब ने पंद्रह में जीत हासिल की, जबकि सोलह में मुंबई इंडियंस को जीत मिली। अब इकतीस में से सोलह मुकाबले मुंबई इंडियंस ने जीते हैं, पंद्रह PBKS ने जीते हैं, यानी कि पलटा दोनों टीमों का ऑलमोस्ट एक समान है। किसी भी टीम का पलटा ज्यादा भारी नहीं कह सकते क्योंकि फिफ्टी फिफ्टी का मार्जिन है। अब अगर वैसे करंट फॉर्म की बात करें तो मुंबई इंडियंस की फॉर्म थोड़ा बेहतर नजर आती है। हालांकि दोनों टीमों ने छह मुकाबले खेले हैं, दोनों टीमों को केवल दो जीत मिली है, लेकिन फिर भी मुंबई का परफॉर्मेंस पंजाब के परफॉर्मेंस से थोड़ा बेहतर नजर आता है। अब बात अगर दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग इलेवन की करें, सबसे पहले नजर डालते हैं पंजाब किंग्स की मेजबान टीम की संभावित प्लेइंग इलेवन पर। Prabhsimran Singh, Atharva Taide, Jitesh Sharma wicket keeper, Liam Livingstone, Shashank Singh, Ashutosh Sharma, Harpreet Brar, Rahul Chahar, Sam Curran captain, Harshal Patel, Arshdeep Singh. बात अगर मुंबई इंडियंस की संभावित प्लेइंग इलेवन की करें Rohit Sharma, Ishan Kishan wicket keeper, Tilak Varma, Surya Kumar Yadav, Hardik Pandya captain, Tim David, Romario Shepherd, Mohammad Nabi, Akash Madhwal, Shreyas Gopal और जसप्रीत बुमराह। दोनों ही टीमों को अपने पिछले मैच में हार मिली थी। ऐसे में बदलाव की गुंजाइश तो बहुत कम नजर आती है, लेकिन शिखर धवन शिखर धवन अगले सात से आठ दस दिनों के लिए आईपीएल से बाहर हो गए हैं। ऐसे में सैम करन को एक बार फिर से पंजाब की कप्तानी करते हुए देखा जा सकता है, यानी कि अथर्व तायडे को एक और गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है और हो सकता है कि वो एक बार ओपनिंग करते हुए भी नजर आए। पंजाब की टीम में जॉनी बेयरस्टो को कोई जगह नहीं मिली है, क्योंकि पंजाब के लिए जॉनी बेयरस्टो लगातार आउट ऑफ फॉर्म साबित हो रहे हैं। ग्यारह नवंबर के बाद से उनके बल्ले से किसी भी फॉर्मेट के क्रिकेट में हाफ सेंचुरी तक नहीं निकली है। ऐसे में हो सकता है कि शायद पंजाब किंग्स उनको इस मुकाबले के लिए ड्रॉप कर दे। बात अगर वैसे पंजाब किंग्स की करें तो शिखर धवन का ना होना इस टीम के लिए थोड़ी बहुत खतरे की घंटी पैदा कर सकता है, क्योंकि शिखर धवन ने भले ही बड़ा स्कोर ना बनाया हो, बड़ी उस लय लय में नजर ना आए हो, लेकिन टॉप ऑर्डर में उनका होना टीम के लिए अनुभव की कमी को ला सकता है। प्रभसिमरन सिंह उनका बल्ला चल नहीं रहा है। जितेश शर्मा जिनको लोअर ऑर्डर में बैटिंग करने का मौका मिल रहा है, अच्छी पारियां भी खेली हैं, लेकिन आ, मुझे ऐसा लगता है कि अगर उनको बैटिंग ऑर्डर में ऊपर भेजा जाएगा तो शायद पंजाब के लिए थोड़ा बेटर रहेगा। लेकिन लोअर ऑर्डर में आशुतोष शर्मा और शशांक सिंह ने लगातार टीम के लिए इंप्रेसिव परफॉर्मेंस की है। सैम करन जो कि अब कैप्टन की भूमिका में नजर आने वाले हैं, कुछ खास कर नहीं रहे हैं। एक आईपीएल का 2024 का जो पहला मैच था पंजाब का, उसमें उनके बल्ले से चौंसठ रनों की पारी निकली थी। उसके बाद ना तो बल्ले से कुछ कमाल कर पाए, ना फिर गेंद से विकेट छटका पाए। ऐसे में उनके ऊपर थोड़ा प्रेशर रहने वाला है, क्योंकि पंजाब किंग्स को अगर क्वालिफाई करना है प्लेऑफ के लिए, टॉप चार में बने रहना है, टॉप चार में पहुंचना है, तो अब बचे हुए सभी मुकाबले जीतने पड़ेंगे। टीम की गेंदबाजी काफ़ी ख़राब देखने को मिली है, एक अच्छा स्पिनर टीम के पास नहीं है। हरप्रीत बराड़ ने शुरुआत के में कुछ मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस किया था, लेकिन उसके बाद कंसिस्टेंट नज़र नहीं आए। राहुल चहर प्लेइंग इलेवन के बाहर हैं, बेंच पे बैठे हुए हैं, लेकिन शायद इस मैच में उनको खेलने का मौका मिलेगा, क्योंकि पहले मुंबई इंडियंस के लिए ही खेला करते थे। हो सकता है कि इस मैच में खेलने का मौका मिले और अच्छा परफॉर्मेंस भी देखने को मिले। अर्शदीप सिंह जिन्होंने Mullanpur stadium में अभी तक प्रभावित किया है, लेकिन काफ़ी एक्सपेंसिव साबित हुए। खासतौर पे डेथ ओवर्स में आकर अर्शदीप सिंह की काफ़ी पिटाई देखने को मिली है और यही आलम हर्षल पटेल का भी है। हर्षल पटेल की भी काफ़ी पिटाई हो रही है, स्पेशली उन्नीसवें और बीसवें ओवर में आके पता नहीं इनको क्या हो जाता है, ये दिल खोल के रन लुटाते हैं। ऐसे में अगर पंजाब किंग्स को मैच जीतना है तो अपनी गेंदबाजी पर काम करना पड़ेगा। वहीं बात अगर मुंबई इंडियंस की करें, हार्दिक पांड्या की कप्तानी में टीम ने पिछले कुछ मैचेस में अच्छा परफॉर्म किया है। हालांकि पिछले मैच में मुंबई इंडियंस को हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन उसके पिछले टीम ने लगातार दो मैच जीते थे। ऐसे में मुंबई को इस मैच के लिए जीत का फेवरेट आप कह सकते हैं, क्योंकि इस टीम में रोहित नाम रोहित शर्मा नाम का तूफान है, जिन्होंने चेन्नई के खिलाफ नाबाद शतकीय पारी खेली थी। हार्दिक पांड्या का बल्ला पिछले कुछ मैचेस में अच्छा चला है, लेकिन बतौर गेंदबाज वो कुछ खास नहीं कर पाए हैं। ईशान किशन की बात कर लें, अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, अच्छा स्टार्ट दे रहे हैं। टिम डेविड हो, रोमारियो शेफर्ड हो, टीम के लिए हर एक खिलाड़ी ने अच्छा कंट्रीब्यूशन किया है। सूर्य कुमार यादव पिछले मैच में डक पर आउट हुए थे, लेकिन तीन पारियां अभी तक उनकी देखने को मिले जिनमें वो दो बार डक पर आउट हुए हैं और एक हाफ सेंचुरी देखने को मिली है। ऐसे में फैंस के पंजाब किंग्स के खिलाफ उनके बल्ले से फैंस एक बड़ी पारी देखना चाहेंगे। गेंदबाजी की बात करें तो इस टीम के पास भी एक अच्छे स्पिनर की कमी साफ तौर पर खल रही है। पीयूष चावला जिनको मौका नहीं मिल रहा है, जब मौका मिला तब कुछ खास कर नहीं पाए। मोहम्मद नबी पिछले मैच में विकेटलेस थे, पहला ओवर लेकर आए थे, तीन ओवर में एक भी विकेट उनको नहीं मिला। श्रेयस गोपाल भी वो छाप अभी तक छोड़ नहीं पाए हैं, लेकिन तेज गेंदबाजी में गहराल कौटजे, जसप्रीत बुमराह और आकाश मधवाल लगातार प्रभावित कर रहे हैं। खासतौर पर बूम बूम बुमराह ने जिस तरीके का परफॉर्मेंस किया है वो आउटस्टैंडिंग है। अब आपको क्या लगता है, दोनों टीमों की सिचुएशन बहुत खराब है, छः मैच खेले हैं, दो जीते हैं, चार आ रहे हैं और दोनों ही टीमों का सेम स्टैट्स है। अब ऐसे में किसको फिर जीत का फेवरेट कहा जाए, पंजाब या मुंबई? आपको क्या लगता है कौन सी टीम में मुकाबला जीतने वाली है? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।